कहलो फ्रेन्ड मैं डिखुडर अर्षय आयज आप लोगों को गयस प्रोब्लम के बारे में बात करें हैं जिन लोगों को गयस में मेरे ज्याधा होता है हूँ झाधी हम एस वीडियो बना रहे दゴite जिनों का चब्ज का प्रोब्लम होता है तो धुश्तों एक गैस का जो प्रोल्म है बहुत सारे लोगों को होता है क्यों होता है टाइम के वज़ा से ना खापाना सबसे बड़ा कारण है कोई एक्सरसाइज ना करना कुछ भागदर ना करना ये मुख कारण है गैस हो जाने का और गैस का प्रोल्म बहुत सारे लोगों को है तो आज हम आप लोगों को गैस के लिए एक होमेपैथिक मेडिसीन बताएंगे एक सिम्टम को ले करके आप बढ़िया समझेगा तो गैस कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है थोड़ी सी सारधानी बढ़ती जाए तो गैस के समस्या से आप तुरंत निजात पा सकते हैं छुटकारा पा सक होता है अगर गैस को सेंग कोई बैक को होता है तो गैस को सित्फटा ने चुक्छ को अगरे नहीं कोई चोटा प्रोलम भी परोल्म ह contributor दो जीन लोगों को वा इस पेट में बनता है और भर-बार धिकार लेते हैं पाली करते प्रोम्स रहता है उसके लिए एक मेडिसीन अब लोगों को उत्ला Zweiam आप बार्केट में जाएं कार्वो भेज मेडिसीन 200 पावर का ले लें ऐसे विल कंपनी में और सुबह चारगुन सामके चारगुन बच्चा है दो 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 सुबह सामका और च्रेडोनियम क्यों मदर टिंग चले आधे का पानी में 12 बून सुबह तरगुन सामले लेकिन इस बात का विध्यान रखें कि कोई और मेडिसीन तो नहीं खा रहे हैं पास एक मेडिसीन पर विश्वास्क रखाएं एक गैस का जो प्रोल्म है आउज कर रहे हैं घैस बनता है गैस उपर कर बन रहा है तो इसका राम बान मेडिसीन है कार्वो कि अजिन लोगों को कबज का प्रोलम होता है उसके लिए तो और कर्वोफेज और चिरडुनियम मेजस करते हैं तो गैस प्रोलम और बहुत ही व्यासे डंक से ठीक हो जाए और हुमिख्यमेदफिक कि मेडिसान मेडिसान होती जो रूमानेन ठीक करती यह नहीं कि दवा ख़ाया ठीक हो गया है ठीक हो गया नहीं कुछ दिन दवा इसमा करें आपका ज़स का प्रॉबलम बिल्कु झाल झाल झाल